otc product kya hota hai और ओटीसी प्रोडक्ट का जो सेल्स पैटर्न है किस तरीके से करते हैं। देखो, सबसे पहले तो आप जान लो ओटीसी एक शॉर्ट फॉर्म है over the counter product. Over the counter product का शॉर्ट फॉर्म है ओटीसी। ये क्या होता है? ओवर द काउंटर प्रोडक्ट, ऐसे प्रोडक्ट जो कि थोड़े से दवाओं की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन उस दवा को बेचने के लिए या खरीदने के लिए किसी भी डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की जरूरत नहीं पड़ती, यानी कि डॉक्टर के पर्चे की जरूरत नहीं पड़ती। ये चीजें थोड़ी सी दवाओं की कैटेगरी में भी आते हैं, लेकिन आप इनको आसानी से बेच सकते हैं, एडवर्टीजमेंट के माध्यम से बेचे जाते हैं या लोग उसको बारे में जानते हैं तो वो खरीदते हैं किसी भी दुकानदार से जाकर। इस तरह की जो दवाएं हैं, इस तरह की जो प्रोडक्ट हैं, वो मेडिकल स्टोर पे भी मिल जाती हैं, जनरल स्टोर पे भी मिल जाती हैं, यानी कि एक कॉस्मेटिक, पर्सनल केयर, किराना स्टोर पर भी बेची जाती हैं। ऐसी चीजों को हम ओवर द काउंटर प्रोडक्ट की कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। यहां पर आपको कुछ नहीं करना, ये समझिए कि इसको डॉक्टर नहीं लिखता, ये वैसे ही फेमस है और इसे बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बेचा जा सकता है। जैसे कि हॉर्लिक्स हो गया, विक्स, विक्स आता है, विक्स हो गया, बहुत सारी ऐसी दवाएं हैं जो आप खरीदते हैं। बहुत सारी जो चोट लग जाती है, मोच लग जाती है, इस तरह की जो दवाएं हैं वो खरीदते हैं। सप्लीमेंट खरीदते हैं, फूड सप्लीमेंट, जैसे हॉर्लिक्स की कैटेगरी के बहुत सारे सप्लीमेंट हो गए, प्रोटीन एक्स हो गया, बहुत सारी चीजें इस कैटेगरी में आती हैं। बच्चों के जो मिल्क पाउडर होते हैं, दूध होते हैं, इस तरह के बहुत सारी चीजें आती हैं। आप गूगल पर सर्च करेंगे तो सारी प्रोडक्ट लिस्ट आपको आसानी से मिल जाएगी। अब यहां पर सेल्स कैसे होती है, तो यहां पर डॉक्टर तो किसी सेल्स को प्रमोट नहीं करता, तो सेल्स कैसे होगी? दोस्तों, इसकी जो सेल्स होती है वो एफएमसीजी फूड की तरह ही होती है। यहां पर भी चैनल सेल्स के माध्यम से इसको बेचा जाता है। कंपनी से माल डिस्ट्रीब्यूटर के पास आता है और डिस्ट्रीब्यूटर से उस एरिया के जितने भी दुकानदार होते हैं उनको बीट में डिवाइड किया जाता है और डेली 40 से 50-60 काउंटर किए जाते हैं, यानी ऑर्डर लिया जाता है और माल उसी दिन सप्लाई हो जाता है, शाम को सप्लाई हो जाता है या अगले दिन सप्लाई हो जाता है, जैसे डिस्ट्रीब्यूटर की व्यवस्था है सप्लाई की माल की। यहां पर भी दुकानदार को उधार माल मिल जाता है, नगद मिल जाता है, यानी उधार पर भी मिल जाता है और कैश पर भी मिलता है। इसकी प्रोसेस बिल्कुल सेम है एफएमसीजी फूड या किराना स्टोर पे जैसे प्रोडक्ट बेचती है कोई भी कंपनी, किसी भी जनरल स्टोर पे बेचती है, कॉस्मेटिक स्टोर पे बेचती है, सब जगह इसकी बस मतलब एक प्रोडक्ट का नेचर अलग है, लेकिन सारी सेल्स की प्रक्रिया एक जैसी है। लगते तो ये प्रोडक्ट है कि डॉक्टर लिखेगा तो ज्यादा बिकेंगे, लेकिन डॉक्टर लिखने की यहां पर जरूरत नहीं होती। और ओवर द काउंटर इसको इसलिए कहा जाता है ओवर द काउंटर, यानी कस्टमर काउंटर से जाके इसको आसानी से खरीद सकता है। इसके लिए किसी पर्चे की जरूरत नहीं है या दुकानदार को बेचने के लिए किसी लाइसेंस की जरूरत नहीं है। लाइसेंस की जरूरत नहीं है, मैंने आपको बताया। ये प्रोडक्ट किराना स्टोर पर भी बिक जाएंगे, कॉस्मेटिक स्टोर पर भी बिक जाएंगे, किसी भी दुकान पर बेचे जा सकते हैं। ठीक है, ये पूरी तरह से दवाइयों की कैटेगरी में नहीं आते।